Hello and welcome to my channel. मैं रेवती और एक नई सीरीज़ लेके आई हूँ इस वीडियो में। इसमें मैं Neville Goddard पे ही बात करने वाली हूँ, बट ये थोड़ी सी सीरीज़ जैसी होगी क्योंकि मैं एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट लेक्चर को लेके आई हूँ Neville Goddard की। ये I think one of the few lectures जो उन्होंने अपने ज़िंदगी के एंड के समय में दिया था। 1972 की लेक्चर है रीअरेंजमेंट ऑफ your mind. ये लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है मुझे लगता है, क्योंकि अगर आप ये लेक्चर को ढंग से समझ लें तो फिर आप कभी भी अपने किसी भी डिज़ायर को मैनिफेस्ट करने से पहले डाउट नहीं करेंगे। आप अपने हर एक डिज़ायर को बड़े आराम से मैनिफेस्ट कर लेंगे और आपको ये रियलाइज़ होगा कि आप खुद एक क्रिएटर हैं। भाई लेक्चर थोड़ी सी लंबी लेक्चर है तो मैं पार्ट वाइज में लेके आऊँगी। मैं Neville Goddard के सारे लेक्चर्स नहीं लाने वाली हूँ क्योंकि इसमें समय लगता है, क्योंकि Neville Goddard की लेक्चर्स इंग्लिश में है, उनको पहले हिंदी में कन्वर्ट करना पड़ता है एंड then उसमें से एडिटिंग काफ़ी लंबा समय जाता है इसको तैयार करने में। लेकिन जो कुछ इंपॉर्टेंट लेक्चर्स नेविल ने दिए हैं मेरे अकॉर्डिंग, जो मुझे लगता है लाइफ चेंजिंग लेक्चर्स है, वो मैं आपके साथ ज़रूर साझा करूँगी, क्योंकि मुझे पता है कि जिस तरीके से मैंने लॉ ऑफ अट्रैक्शन को समझ कर अमल कर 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 जो एक्शन है लॉ ऑफ अट्रैक्शन के अकॉर्डिंग वो किया, तो फिर मेरी लाइफ बहुत मैजिकल ट्रांसफॉर्म हो गई। और मैं आशा करती हूँ कि इस वीडियो को सीख कर समझ कर आप भी अपनी लाइफ ज़रूर बदलें। तो भाई शुरू करती हूँ। मैं लेक्चर शुरू करूँगी पढ़ के, हिंदी में है, ओरिजिनली हिंदी में नहीं है, मैंने हिंदी में क्रिएट किया है। ओके, तो नेविल स्टार्ट करते हैं। आपको आज रात एक बहुत ही व्यवहारिक रात मिलने वाली है, कुछ ऐसा जिसे आप परख सकते हैं। इसे आज रात समझें और इसे साबित करें। हम इसे स्क्रिप्चर से लेंगे, लेकिन कुछ पहले जिससे मुझे लगता है कि आप सब परिचित हैं। यदि आप स्टील के एक टुकड़े को लेते हैं जो मैग्नेटाइज्ड होता है, या स्टील के डीमैग्नेटाइज्ड टुकड़े को लेते हैं, दोनों मैग्नेटाइज्ड और डीमैग्नेटाइज्ड स्टील के टुकड़े सब्सटेंस में एक ही होते हैं। उन दोनों टुकड़ों का जो सब्सटेंस है वो एक ही है, केवल उनके अणुओं यानी मॉलिक्यूल्स का अरेंजमेंट डिफरेंट है। अमीर आदमी, गरीब आदमी, भिखारी आदमी, चोर अलग-अलग दिमाग नहीं है, बल्कि एक ही दिमाग के अलग-अलग अरेंजमेंट है। इस संसार में केवल ईश्वर है। इसलिए जब आप कहते हैं I am और जब मैं कहता हूँ I am, ये वही ईश्वर है, लेकिन हम हमने अपने मन की संरचना को अलग तरह से कर रखा है।
We have different concept of self, that's all. But not one is better because he is richer than the one who is poor. These are only different arrangement of structure of the mind. यानी यहाँ नेविल कह रहे हैं कि जिस तरीके से जब हम किसी स्टील के टुकड़े को लेते हैं जो मैग्नेटाइज्ड है और किसी नॉर्मल स्टील के टुकड़े को लेते हैं, वो दोनों के दोनों स्टील के टुकड़ों का जो सब्सटेंस है वो सेम है, लेकिन उनके जो अणुओं की संरचना है उसके कारण एक मैग्नेटाइज्ड हो जाता है और एक डीमैग्नेटाइज्ड हो जाता है। ठीक उसी तरीके से अमीर आदमी, गरीब आदमी, भिखारी आदमी या चोर आदमी, सबके अंदर एक ही दिमाग है, लेकिन दिमाग का जो अरेंजमेंट है वो उनको मैग्नेटाइज बनाता है उस पर्टिकुलर चीज़ से या फिर डीमैग्नेटाइज बनाता है उस पर्टिकुलर चीज़ से। तो जब हम अपने दिमाग की अरेंजमेंट कर लेते हैं उस सब्जेक्ट को लेके, तो हम अपने दिमाग के अरेंजमेंट के बाद पाते हैं कि उस सब्जेक्ट को लेके जो हम डीमैग्नेटाइज थे यानी अट्रैक्ट नहीं कर पा रहे थे, अरेंजमेंट चेंज करने के बाद उसी चीज़ को अट्रैक्ट कर रहे हैं। अब स्क्रिप्चर ने हमें बताया है, और मैं ये quote book of James chapter से बोल रहा हूँ, be doer of the words and not hearer only, यानी वचन पे चलने वाले बनो ना और केवल सुनने वाले नहीं। For he who is hearer not a doer is like a man who observes his natural face in the mirror and then goes of his way and then once forget what he is like. ये बोल रहे हैं कि जो सुनते हो उसको करने की भी आदत डालो। ये बुक ऑफ जेम्स से इन्होंने उठाया है, क्योंकि जो सिर्फ सुनते हैं और उस पर अमल नहीं करते हैं वो वैसे लोग हैं जो आईने में अपनी शक्ल को देख के पहचानने की कोशिश करते हैं, फिर अपने काम में आगे निकल जाते हैं और वो अचानक से भूल जाते हैं आईने में देखा हुआ शक्ल था क्या। But he who looks into the perfect law, the law of liberty and perseverance, he will blessed in his doing. यानी वो बोल रहे हैं कि लेकिन जो लॉ ऑफ लिबर्टी को समझता है, जो अपने कहे हुए चीज़ों पे अमल करता है, यानी जो अपने सुने हुए चीज़ों पे अमल करता है, उसे ब्लेसिंग मिलती ही मिलती है। अब मैं कानून को कैसे देखूं? पूर्ण कानून जो मुझे स्वतंत्र करता है, स्वतंत्रता का कानून, मैं अपने दिमाग में देखता हूँ, मैं अब कैद हो गया हूँ। मैंने वाकई में सुना था कि मुझे ठीक ठाक पता है कि मुझे कितने समय तक सेवा करनी है। अब मैं अपने मन में स्वतंत्रता के नियम को देखता हूँ और मैं मानता हूँ कि मैं मुक्त हूँ, मैं मुक्त हूँ, मैं मुक्त हूँ। कैसे? मुझे कोई सरोकार नहीं है। इसे किसने लाया? मुझे कोई सरोकार नहीं है। मैं केवल पूर्ण कानून, स्वतंत्रता का कानून को देखता हूँ और मैं ये मान, मानने की साहस करता हूँ, यानी मैं ये मानने का साहस करता हूँ कि मैं स्वतंत्र हूँ। यहाँ ये बात नेविल क्या मैं बैकग्राउंड देना चाहूँगी। नेविल ये लेक्चर कर रहे हैं अपने आर्मी लाइफ में, उनको जो ज़बरदस्ती आर्मी ज्वाइन करनी पड़ी थी उसके कॉन्टेक्स्ट में। नेविल की इच्छा नहीं थी वॉर में जाने की, बट उनको यूएस आर्मी में ज़बरदस्ती जाना पड़ा था और उसके बैकड्रॉप पे वो स्वतंत्रता की बात कर रहे हैं कि अगर मैं ये साहस कर लूँ, भले मैं स्वतंत्र नहीं हूँ, भले मुझे बता दिया गया है कि मुझे इतने दिन की सेवा करनी ही पड़ेगी, बट मैं अगर ये साहस कर लूँ मन में कि मैं स्वतंत्र हूँ, कैसे होगा उससे कोई सरोकार नहीं है, किसने लाया है उससे सरोकार नहीं है, मैं ये क्यों करना चाहता हूँ उससे भी सरोकार नहीं है। आगे के बड़े लेक्चर पढ़ूंगी तो समझ में आएगा कि ये भी बोला है नेविल ने। लेकिन मैं अगर ये साहस ही कर लूँगा कि मैं स्वतंत्र हूँ तो मैं स्वतंत्र हो जाऊँगा। यदि मैं ये मानने का साहस करता हूँ कि मैं स्वतंत्र हूँ तो मैं अपने मन की संरचना को पूर्ण व्यवस्थित करता हूँ, यानी रीअरेंज करता हूँ। वही मैं जिसने उस वाक्य को सुना था जिसमें मैंने सुनते ही स्वीकार कर लिया था, अब मैं इसे स्वीकार नहीं करता हूँ। यानी कुछ जो उनके मन के खिलाफ हुआ था, उस वाक्य को सुना था उन्हें, जो उन्हें पसंद नहीं आया था कि उन्हें वो सेवा करनी ही पड़ेगी, और उस चीज़ को स्वीकार कर लिया था, आज वो साहस करते हैं स्वतंत्र होने का, और सिर्फ उस साहस के कारण उनके दिमाग की संरचना जो है वो चेंज होने लगती है, और फिर वो देखते हैं कि जो चीज़ को वो स्वीकार कर लिए थे आज उसे रिजेक्ट करते हैं, बोलते हैं मैं नहीं स्वीकार करता हूँ। मैं पूर्ण कानून, स्वतंत्रता का कानून यानी लॉ ऑफ लिबर्टी को देखता हूँ, और अगर जैसा कि मुझे स्क्रिप्चर में बताया गया है मैं दृढ़ रहता हूँ, यानी बिल्कुल अडिग, तो मैं वास्तव में वो प्राप्त कर लूँगा जो मैं चाहता हूँ। मुझे ये नहीं भूलना चाहिए कि मैंने क्या किया है, और इस रात को ऐसे सोना चाहिए जैसे कि मैं जेल में नहीं हूँ, क्योंकि यदि मैं अब स्वतंत्र हो गया हूँ तो मैं कहाँ सोऊंगा? मुझे बताओ, मैं वास्तव में कहाँ सोऊंगा? अच्छा, ये मानने की हिम्मत करो कि मैं अब वास्तव में वहीं सो रहा हूँ जहाँ मुझे सोना चाहिए स्वतंत्रता के बाद। अगर मैं इस धारणा में सोता हूँ तो मैं आज़ाद हूँ, तो मैं जेल में नहीं सो रहा हूँ। भले ही सलाखें हैं, मैं उन्हें नहीं देखता, मैं उनके अगेंस्ट अपनी आँखें बंद कर लेता हूँ। If I take this thought and test it and prove itself in the testing, then I have added to my knowledge. And so I know more than before I tested it. So when I find myself against something that seems beyond solution, I have found something that can solve it. All I have to do is rearrange the structure of my mind. यहाँ बोल रहे हैं वो कि मैं जितना जानता था, आज ये सुनने के बाद इसे जांचने की तरफ बढ़ता हूँ, और जितना जानता था जब मैं इस चीज़ को जांचने जाता हूँ तो कहीं ना कहीं मैं अपने नॉलेज में बढ़ोतरी कर रहा हूँ। और इसको जब मैं टेस्ट करता हूँ तो मैं देखता हूँ कि जो चीज़, जो डिज़ायर मेरे अगेंस्ट काम कर रही थी, जो चीज़ जो मेरे मन के ख़िलाफ़ हो रही थी, जो मेरे कंट्रोल से भी बाहर थी, जिसको मैं नहीं बदल सकता था, जिसका कोई सोल्यूशन नहीं था, धीरे धीरे मुझे सोल्यूशन समझ में आने लग जाएगा, क्योंकि मुझे सिर्फ अपने दिमाग का रीअरेंजमेंट करना है। तो उसके लिए सिर्फ साहस की ज़रूरत है, साहस जो सुना है उस पर अमल करने की। इसलिए मैं ये मानने का साहस करता हूँ कि मैं वो आदमी हूँ जो मैं होना चाह रहा हूँ और सोचता हूँ जैसे कि मैं हूँ। मैं मन की उस संरचना की रीअरेंजमेंट हूँ। मैं वही हूँ, मैं नेविल हूँ। मैं ठीक वही जानता हूँ जो मैं पहले जानता था, लेकिन अब मैं उन्हें अलग तरह से जानता हूँ। मैं उन्हें अब एक मुक्त व्यक्ति के रूप में जानता हूँ। लेकिन मैंने जो कुछ भी इस स्क्रिप्चर से सुना और सीखा है उसे मैं सिर्फ सुनने वाला नहीं बल्कि कर्ता के रूप में बनना चाहता हूँ। मुझे ये करना ही होगा। इसलिए केवल सिर्फ सुनने वाला ना बने, शब्दों के पूर्ण रूप में एक कर्ता बने। जो चाहा है, जो सुना है, उसको करने का दृढ़ विश्वास और साहस करे और उसको करने के पीछे लग जाए। ये शब्द स्क्रिप्चर में दृढ़ता के पहले अध्याय में है। So I simply do it as though tomorrow I am confronted with the obvious fact of my life that I am still in prison. इसलिए मैं बिल्कुल आज रात इस हिसाब से सोता हूँ, क्योंकि स्क्रिप्चर में दृढ़ता का संकल्प सुनाया गया है कि मैं आज जेल में नहीं हूँ, मैं आज अपने घर में सो रहा हूँ। मुझे पता है कि दूसरे दिन जेल की सलाखें मुझे वास्तविकता का अनुभव कराएगी, मुझे कन्फ्रंट करेगी। मैं अभी भी जेल में हूँ, फिर भी इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। I did it, I am doing it and I will continue to do it जब तक मेरी इच्छा पूरी ना हो जाए। और ये मैं आपको अपने अनुभव से बता रहा हूँ, मुझे ये पता है। यहाँ आगे नेविल बात करते हैं कि किस तरीके से वो आ, आर्मी में थे, उन्हें ज़बरदस्ती आर्मी में डाला गया और किस तरीके से वो आर्मी से बाहर। तो ये था इस लेक्चर सीरीज़ का छोटा सा इंट्रोडक्शन जो मैं अब आगे एपिसोड्स में बनाने वाली हूँ नेविल की। ये लेक्चर बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, बहुत ही एसोटेरिक है, ढंग से समझने की कोशिश कीजिए, जितनी बार सुनेंगे एक नया रूप समझ में आएगा आपको, क्योंकि जो चीज़ें हैं उसमें बहुत सारे लेयर्स होते हैं, हर एक चीज़ों में लेयर्स छुपे हैं। सिर्फ हम सरफेस को देख के ये भ्रम पाल लेते हैं कि बस जो दिख रहा है वही सच है। तो इस लेक्चर सीरीज़ को जब आप सुनेंगे, समझेंगे, तो समझ में आएगा कि आखिर इतने सालों बाद भी नेविल के इतने सारे फ़ैन क्यों हैं। तो भाई लेक्चर सीरीज़ की नेक्स्ट पड़ाव में आपसे मिलती हूँ। तब तक जो सुना है, जो सीखा है, उस पर अमल करें दृढ़ता के साथ। रियलिटी कुछ भी हो उसके प्रति आंख मूंद कर अपनी इच्छाओं पे ध्यान लगाए रखें। मिलती हूँ अगले एपिसोड में आपसे। Take care, good bye.